रोहनिया थानक छेतर के जगतपुर में उपनी रक्षक अजेई यादव को अग्याद बदमाशों द्वारा मारी गई गोली के बाद घटनास्तल पर मौज़ूद पुलिस अधिकारियों द्वारा अनन्त होस्पिरल पर पहुँश कर घटना के बारे में जानकारी देते हुए एस अधिश गनेश पुलिस आयुक्त अफर पुलिस आयुक्त संतोष सिंग इस पे वार्नसी गरामिन सुर्याकान तिरपाथी इत्यादी अधिकारी कर मौज़ूद रहे देखें अभी मुंबाई टाइम्स निउस वार्नसी की खास रिपोर्ट इजनसी में ले जा गया फिलका सिटिए उसके रिक्सरे हुआ अचा अभी अधिस वार्नसी की खास अभी पर्मा है उसके अफ्या पाई सुमभी वार्नसी अभी एड्मिक्ट या और शीन काहा है उनकी एक बोली है कहां लगी थी ये श्वेफ़ए के बगल परे के लग शीन अज अपने निजी प्लॉट पे जो की थाना रोहनिया के जगतपूर चेतर में परता है वहाँ पर शाम को करीब छे साड़े शे बजे की बीच में पूचे हैं वहाँ पर तीन अग्यात दियोकों के द्वारा इनके उपर अमला किया गया एक पायराम इंजरी इनके शरीर पर पाई गई है डॉक्टरों से जो हमने अभी तक बात की है उसके मताबिक इनकी कंडिर्शन इंक्डम नॉर्मल है किसी भी प्रकार का इनको जीवन भै नहीं है सीटी स्कैन और एक्सेरे रिपोर्ट एकदम नॉर्मल आई है लेकिन ये गंभीर घटना है और कविशेट पुलीस ने इसको पूंड गंभता थे लिया है अधतकाल वरिश अधिकारियों ने घटनास्तल का निक्षन कर लिया है हमारी पांच टीम है जिसमें टेकनिकल टीम भी लगाई गई है वो इस घटना के खुलासे के लिए प्रयासरत है हमारा प्रयास होगा कि जोगी लोग इसमें इन्वाल्ड हैं उनको शीवर से शीवर शिनात करें और उनके विरूद कठोरतम करवे हम लोंके द्वारा की झाल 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 झाल